नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की जो video है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट video है, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि मैम मेरा बेटा जो है साढ़े चार महीने का हो गया है, मेरा बच्चा पाँच महीने का हो गया है, मेरा बच्चा छः महीने का हो गया है, क्या हम उसको सॉलिड स्टार्ट कर दें, हमें सॉलिड कब से स्टार्ट करना चाहिए, हम उसको कब से खाना खिलाना स्टार्ट करें। उसी बारे में मैं ये वीडियो बना रही हूँ जिससे कि आप सभी मदर्स की हेल्प हो सकें। तो अगर video पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर आप अपने बच्चों को चार महीने में, पाँच महीने में, साढ़े पाँच महीने में जो बाहर का सॉलिड है वो स्टार्ट कर रहे हैं, तो सबसे पहली बात तो यह है कि आपके बच्चे को इस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग की ही ज़रूरत है। वह बच्चे की ओवरऑल ग्रोथ के लिए सबसे बढ़िया है। अगर आप अपने बच्चों को छः महीने तक सिर्फ माँ का दूध अगर वो पीता है तो इससे अच्छा कुछ नहीं है, वो बिल्कुल अमृत के समान है, आप सभी लोग जानते हैं। तो अगर आप बच्चों को पहले से खाना देना स्टार्ट कर देते हैं तो इससे क्या होता है कि बच्चे को डायरिया का प्रॉब्लम हो सकता है, बच्चे को जो इन्फेक्शन हैं, जो इन्फेक्शंस होते हैं, रिस्पिरेटरी इन्फेक्शंस जो होते हैं, वो बच्चों को होने का खतरा होता है, जिससे कि बच्चे की ग्रोथ में काफ़ी तेज़ी से गिरावट आती है। तो अगर आप अपने बच्चों को चार महीने में या पाँच महीने में या साढ़े पाँच महीने में खाने को देते हैं तो ये बच्चों की सेहत के लिए अच्छा नहीं है। यहाँ तक कि डब्ल्यू एच ओ भी कहता है कि हमें अपने बच्चों को समय से पहले खाना नहीं देना चाहिए जब उनकी एज राइट एज ना हो। सेकेंडली क्या होता है कि आपके बच्चे की जो हेड और टंग का जो कंट्रोल है वो सिक्स मंथ तक आता है। तो आप अपने बच्चों को समय से पहले अगर खाने देंगी तो इससे क्या होगा, बच्चे की जो ग्रोथ है उसमें भी प्रॉब्लम होगी। और साथ ही साथ में आप सोचते हैं कि बच्चा ज़्यादा खाएगा, ज़्यादा मोटा हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। जो मदर फीडिंग वो कर रहा है वो उसके लिए सफिशेंट है। अब बात करिए कि आफ्टर सिक्स मंथ के बाद हम दे सकते हैं, तो बिल्कुल आपको ये देना ही देना होता है। अगर आप ऐसा सोचते हैं कि नहीं अभी बच्चा जो है उसको सॉलिड स्टार्ट नहीं करो, चलो ठीक है सात आठ महीने में देखेंगे, तो ऐसा नहीं है। छः महीने तक आते आते आपके बच्चे के शरीर में जो आयरन का कलेक्शन होता है, जो कि बच्चा जब जन्म लेता है तब से उसके अंदर स्टोर होता है, वो आते आते छः महीने तक क्या होता है, वो कम होने लगता है। जिसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जब बच्चा छः महीने का हो जाता है तो आपके आपके बच्चों को सॉलिड बाहर का देना भी बहुत ज़रूरी है, ताकि बच्चे के शरीर में सही मात्रा में आयरन रहे, प्रोटीन रहे और सारी वो चीज़ें रहें जिससे कि आपके बच्चे की जो ओवरऑल ग्रोथ है वो अच्छी रहे। साथ ही साथ में जो बच्चे जो हैं जैसे कि समय से पहले जन्म ले, ले लेते हैं, तो उसके लिए ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बच्चे, आपका बच्चा छः महीने का हो गया तो आप अपने बच्चों को देना ही स्टार्ट कर दें। जी नहीं, उनके लिए हो सकता है कि समय बढ़ भी सकता है। इसके लिए सबसे बढ़िया बेस्ट ही तरीका यही है कि जो भी बच्चे का जो डॉक्टर है, जो भी आप चाइल्ड चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं, उनसे आप संपर्क करें, वह आपको सही समय बताएंगे कि आपके बच्चों के लिए सही समय क्या है जब आप बच्चों को सॉलिड स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपके बच्चा अगर अभी साढ़े चार महीने का है या पाँच या साढ़े पाँच महीने का भी है तो आपको उसको जो है बाहर का सॉलिड स्टार्ट अभी नहीं करना है। आपको आफ्टर सिक्स मंथ के बाद ही बच्चे को जो है सॉलिड स्टार्ट करना है। तो आप समझ गए होंगे कि आपको कब से बच्चों को देना है और सही समय क्या है दोस्तों। अगर ये video आपके लिए useful है, आपको पसंद आई है तो प्लीज़ video को LIKE करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस video को SHARE जरूर कीजिएगा सभी पेरेंट्स के साथ में, जिससे सभी की हेल्प हो सके। और अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, thank you.